वाटर एब्जॉपेशन जल अब्सुसर्ण के दूसरे भाग में हम उन विधियों का अवलोखन करेंगे जिसकी सायता से प्लांट अपनी रूट्स की सायता से जड़ों के द्वारा जल को पत्यों तक पहुंचाते हैं कल अपने बात की कि बैसिकली इसके दो टाइप हैं दो प्रकार हैं उनमें पहला जो है वो है पैसिव या इनेक्टिव वाटर एब्जॉपेशन मोस्ट पॉबली पोध में यह बहुत सक्सेस्पुल विधी है इसी विधी के द्वारा लगभग पोधे 97 तू 98 परसेंट पानी का आउस्टोशन करते हैं इसका मुल्भूत का आणिये है कि इसमें उर्जा का लौस्ट नहीं होता यह उर्जा बिना खर्च किये उर्जा की हानी नहीं है यहां पर दूसरा इसका जो सतह है या यह कहें कि इंड़क्शन है वह है पादप की पत्तियां पादप की पत्तियां जो उपरी सतह है वही एक प्रकार से प्रणगा कारे करती है यह उस्ट की वजह से इसा होता है और तीसरा है महत्वपूर्ण की यह अकर्डेंग टु नीड है according to need का मता होता है कि पोदों को जब जल की आउस्ता होते है तब यह ज़्यादा सक्रियता से काम करता है और जब जल की आउस्ता नहीं होती है तब इसकी सक्रियता भी कम हो जाती है इसके अंदर जो प्रेसर काम करता है या जो में पुल है वह है ट्रांस्पिरेशन पुल Transpiration Pull Basically Transpiration Pull क्या है उसको हम अभी समझेंगे तो पुदो में लबबक सभी प्रकाल के पुदो में खास तर पर बड़े प्लांट्स में ये Successive विधी की रूप में या Successful विधी की रूप में Study की जाती है देखते हैं ये विधी क्या है इसको समझने का प्रयास करते हैं हमने लास्ट जो टॉपिक्स हैं Osmosis उनके अंदर सभी प्रकाल की दाबों का ध्यन किया है अब हमें उन सभी दाबों की यहाँ पर आउश्यक्ता होगी माल लगते हैं कि ये एक Top Leaf है जो सबसे ऊपर की और है हमने Top Leaf का नाम इसले लिया क्योंकि सुर्य का जो प्रकास है वो इसी पर गिरता है इसका जो संबंध है वो जायलम और फ्लाहें के द्वारा पोदे की जायलम और फ्लाहें के साथ है और ये भाग जो है वो जड़ों से connected है जड़ों से संबंधित है मान लेते हैं कि यहाँ पर बहुत सारी cells है जिसे हम कोई भी एक cell ले सकते है जिसे ये cell है इस प्रकार से मान लोग की ये cell A है जब सुरी गिनने पत्ती की सतह पर गिरेगी तो पानी यहाँ पर वेपर की रूप में बहार निकलेगा वास्प की रूप में जिसको हम सामने लोप से ट्रांस्पिरेशन केते हैं ट्रांस्पिरेशन यह एक अलग टॉपिक है जिसके बारे हम डेटल से बात करेंगे जब किसी सेल के अंदर सेल ए जिसके दौरा जल की हानी हुई तो हमें कह सकते हैं कि जो सेल ए है उससे जब पानी बहार निकल गया वाटर बहार निकल गया तो इस सेल की कंसेंट्रेशन क्या होगी इंक्रीज होगी कंसेंट्रेशन इंक्रीज होने का मतलब क्या हो गया कि इस सेल की ओपी बढ़ गई और टीपी डाउन होगी तो अगर हम फॉर्मुले में इसको लगाएं तो डीपीडी इक्वल्स टू ओपी माइनस टीपी तो हम देखेंगे कि जब ज़्यादा में से कोई सी ज़्यादा आएगी कम जाएगी तो वैल्यू थोड़ी सी ज़्यादा ही होगी इट मेंस मैग्जियम होगी अगर हम अब सेल बी की बात करें तो क्या है सेल बी के बारे में बात करते हैं सेल बी फिलाल पूर्ण रूप से टर्जिड है टर्जिड का मतलब हो गया पूर्ण फुली हुई है और यह सेल कमपरिटिवली पिछ की हुई है इट मेंस अब फ्लेशिड है फ्लेशिड पिछ की हुई आप देख पा रहे हैं कि जो सेल जिसने पाने के लोस कर दिया उसको निश्शी तरुप से पाने की जुर्थ होगी और पाने की जौर्थ उससे नजदी को सिखा दरा पूरी की जाएगी इट मेंस सेल बी सेल एको वार्टर प्रदान करेगी यह हम टर्जिडिटी और फ्लसिट सेल के अधार पर समझते हैं अब इसी को आफ फॉर्मूले में ले लिजे अभी एट सेल टर्जिड है तो इसका डीपीडी क्या हो जाएगा ओ पी इसकी तुलना में ज्यादा है माइनस टीपी थोड़ा सा कम हम जानते हैं कि डीपीडी का जो में फॉर्मूला है उसके अंदर मूमेंट आफ सॉलूशन क्या है लो डीपीडी टू हाई डीपीडी ये वाला मास्टर फॉर्मूला हमें ध्यान रखना होगा इस सेल का डीपीडी कम है और उस सेल का डीपीडी ज्यादा है तो पानी यहां से वहां तक जाएगा शेम फॉर्मूला शेल सी के लिए भी लग जाएगा शेल सी जो की ये है इसमें भी वहist दिती रह llegó अब भी सेल गा जो पानी निकलेगा तो ये वाली दिसामें घा जाएगी और इसके नीचे जो सेल है वो बी वाली दिसामें होगी तो जो comparison हम ए और बी में कर रहे हैं वही comparison हम B और C में करेंगे तो water moment क्या हो जाएगी यह हो जाएगी इस प्रकार से हम देखते हैं कि cell B से A में C से B में और इस प्रकार क्रम से यह chance शुरू जाएगी चुकि water यहाँ है तो यह इस्तिति यह जायलम है जायलम की moment water को इनके नजदिक पहुचाएगी due to dpd gradient और इसके अंदर जो cell है जायलम की cell है उनमें यह pressure क्रम से आगे बढ़ता चला जाएगा और एक strength एक तनाव उत्पन हो जाएगा जब लगातार खिष्चने की क्रिया आगे की और जाएगी तो यहाँ पर दो force और काम करेंगे तो इनके कणों के बीच में एक force generate होगा जिसे हम cohesive या ससंजक बल कहते हैं cohesive force या ससंजक बल साथ ही जो water molecule है वो इन दिवारों के साथ भी एक force दरसाएंगे यह force जो है वो है adhesive force आसंजक बल जो ससंजक बल होता है वो समान अनों के बीच में होता है जल और जल और आसंजक बल होता है वो एस समान करणों के बीचता है water molecule और वाहिकाओं की दिवारें इस प्रकार से यहां पर कुल मिलाकर तीन force हो जाएंगे पहला हो जाएगा dpd आप opb यूज कर सकते हैं समझने के लिए प्लस में adhesive force और प्लस में cohesive force यह तीनों force मिलकर आपस में एक strength प्रदान करेंगे खिचाव उत्पन करेंगे उस खिचाव का नाम हो जाएगा ट्रांस्पिरेशन पुल वास्पोर सर्जन कर्षनबल बड़े से बड़े पोदे में जल का प्रवाह जड़ों से लेकर पत्तियों तक इसी विजी द्वारा होता है यह फोर्स इतना ताकत होता है कि 500 फुट तक आराम से पानी का प्रवाह हो सकता है कि एक्टिव फोर्स इससे जर्स टूलता है यहां पर किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं तो कि एक्जाम पॉइंट ओफ्यू से यह ज्यादा इंपोर्डेंट है यहां पर सभी सेल अगर हम देखें जल का जो प्रवाह है वह वाही काउं वेशल्स और ट्रेकिट से और और फोर्स भी ट्रगर प्रेशर डीपीडी और एडेसिव कोश्यू काम कर रहा है तो यहां पर एनरजी रिक्वार्मेंट है ही नहीं उर्जा की जुर्द है ही नहीं इसलिए बिना उर्जा खर्च किए पोधे जल का आउस्षिण कर पाते हैं साथ ही पोधों में जल की सबसे ज्यादा दिमांड होती है दोपाएर के समय गर देखें तो दोपाएर के समय ही बस्ट या ट्रांस्प्रिशन जो है वह ज़ए हो इसलिए फॉर्स भी उस्षी समय ज़एगा सुबह और साम कम पैरिटीली अगर हम देखें तो जल की तो यह इस बात को भी explain करता है कि पोदों को जब जुर्थ होती है तब यह force क्या उस समस्या का समधान करता है या नहीं करता है तो यह काफ़ important है देखें अब हम बात करते हैं second जो कि है active थोरी यह जो एक्टिव थोरी है यह एक्टिव वाटर एप्जॉपेशन है दूसरा जो टाइप है एक्टिव वाटर एप्जॉपेशन सक्रिय जल आउसोशन इसमें नाम से ही जाईर है एक्टिव है एक्टिव इट मेंस रिक्वाइर्मेंट आफ एनरजी यह बहुत ज़री होगी पहला point यह हो गया बिना एनरजी के यह नहीं होता है एनरजी यहाँ पर ATP के रूप में है और क्विशन बनता है कि ATP आती कहां से तो यह आती है by respiration in roots जड़ों में सोशन के द्वारा यहाँ पर एक force create होता है वह है root pressure root pressure root pressure basically जड़ों में सुबह के समय in the morning सुबह के समय maximum होता है अधिकतों होता है कि यहां पर अगर हम देखें तो इसका जो value है वह बहुत ही कम होती है और इसके द्वारा जो जल आवसोशन है कि वह एक से दो परसेंट होता है कारण कि फोर्स इतना कम होता है कि यह कि छोटे पोदों में कारे कर सकता है इसलिए इस थ्योरी का कोई आहित बड़े पोदों में कोई कॉनसेक्टि नहीं है यह बड़े पोदों में लागूण होती है बड़े पोदों में अगर होगी वी तो expected नशन ले सकते हैं दूसी एनर्जी लोस हो रही है तो यह एनर्जी लोस करके पोधा अपना नुक्सान नहीं करना चाहेगा इसलिए एक्टिव वाटर एप जो परेशन जो है वो छोटे पोधों खासतोर पर ब्रायोफाइट और स्माल प्लांट्स में उप्योगी हैं तो एक हमारे लिए ज़्यादा इंपोर्टेंट नहीं है हमें इस थ्योरी को ज़्यादा नहीं देखना है हमें दो चीज़े ध्यान रखनी है कि यहां पर एक तो उर्जाग का इस्तमाल होता है जो की जड़ों में सुसंद्वारा है और दूसरा है मूलडाब मुख्य जो प्रेसर मोलडाब है जो की सुभगे से महले ज़्यादा होता है यहीं इसका ड्रॉबेग है कि जब इसकी जुर्थ होती है तब यह होता है तो इसलिए इस थ्योरी को हम रिजेक्ट कर देते हैं हां एक से दो परसेंट पोदों में जो साइज के हैं या ब्राइफाइट के टेकरिए हैं वहाँ पर यह बैसिकली उप्योग की जाती है लेकिन है बड़े पोदों में यह कारगर नहीं है तीसरा पॉइंट हम देखते हैं अब पाथवे ओफ और पाथवे ओफ वाटर एब्जॉपेशन जल अवसोसन का मार्ग क्या है जल अवसोसन का मार्ग क्या होगा जल अवसोसन का मार्ग की बाद करें तो हमें तीन मार्क देखने हैं मैं एक सोटे से डाइग्राम से आपको explain कर दूं मालने यह जड़ का कोई भाग है जहां पर cells का arrangement कुछ इस प्रकार से है यह एक cell है यह दूसरी cell है यह तीसरी है और आपस में यह सेल वाल और प्लाजमो डेस्ट मेटा द्वारा जुड़ी हुई है इसमें यह जो पॉर्शन है यह सेल का एक्टिव पॉर्शन है जिसमें वेक्क्योल होती है और सेल सेप होता है यह सेल सेप है यह सेल वाल पॉर्शन है और यह वेक्क्योल है इसी बैसिस पे पाथ्यों वाटर और जल्शन का मार्ग तीन कैटिग्रियें विटावा है नमबर एक सिम्प्लास्ट नमबर दो एपोप्लास्ट और नमबर तीन वेक्क्योलर सिम्प्लास्ट बैसिकली एक्टिव पार्ट है सक्रिय भाग है एपोप्लास्ट बैसिकली डैड रीजन है और यह भी डैड रीजन ही मानेंगे कैसे अभी समझते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं नमबर एक सिम्प्लास्ट की जो की मौस्ट एक्टिव पार्ट है तो हम यहाँ पर देखेए कि जल 的 GPA एक सेजय के तूसरी की वह यहा पर एक के सेजल के प्रोटोप्लाजम में होती हैं यहां पर जो connection का जो कारी है वो एक से दूसरी सेल में plasma death मेटा दोरा किया जाता है basically यह सब कुछ gradient पर depend करता है इस cell को इसकी तुनला में कितनी जल की जुर्थ है उसके इंसार water flow होता है तो यहां पर इस कारी को करने के लिए जो की simplast है simplast water moment उसमें ATP की जुर्थ होती है उर्जा की जुर्थ होती है और यह में सेल टू सेल होता है नंबर दो हम बात करें है एपप्लास्ट एपप्लास्ट जो है वो सेल वाल से सेल वाल होता है water moment फ्रॉम सेल वाल टू सेल वाल यह नंबर दो है इसको हम एपप्लास्ट केते हैं एपप्लास्ट और निर्जीव पात्वे और निर्जीव बैसिकली इसमें देखा गया है कि जो वाटर फ्लो है वो डेट पार्ट से होता है सेल वाल उसका का डेट पार्ट है तो वहां से water moment जोती है वह एक भाग से दूसरे भाग में पहुंचती है लेकिन इसका एक disadvantage भी है अगर हम देखें तो इसमें एंडोडर्मिस की जो सेल है एंडोडर्मिस की सेल में हम जानते हैं कि कैस्पेरियन बैंड पाए जाते हैं कैस्पेरियन बैंड की वजह से वाटर एक जगह आकर रुख जाता है इस कैस्पेरियन बैंड जो की एक बैरियर है तो वाटर कंडेक्शन सेंग लिए यहां पर एंडोडर्मिस मेंब्रेन कारे करती हैं एंडोडर्मिस मेंब्रेन के द्वारा वाटर मूमेंट वन सेल टू से लोता है इसे हम एंडोडर्मल मेंब्रेनल वाटर ट्रांसपर कहते हैं तो एंडोडर्मल मेंब्रेनल वाटर ट्रांसपरेशन एक प्रकार से यह वो प्लास्ट का ही भाग है तीसरे और लास्ट पॉसन के गरहने बात करें थर्ड and फाइनल तो हम देखेंगे कि वाटर मुवमेंट जो है वह वेक्चुल टु वेक्चुल है एक सेल के वेक्योल से दूसरी सेल के वेक्योल तक लेकिए इसमें बीच में प्रोटो प्लाज्म भी पार्ट लेता है और प्लाज्म O vérit भाग लेता है तो हमें यहां पर ध्यान लिढ़ा होगा जो सब्सक्राइब थरड़ पार्ट है वेक्योलर उसमें एटीपी की रिक्वायर से वाटर वेक्योल में आएगा और फिर वापस प्रोटोप्लाजम जाएगा तो उसको आगे पहुंचने के लिए उर्जागी जुर्थ पढ़ती हैं यहां पर बैसिकली ऑस्मेटिक प्रेसर थिरी कारे करती हैं ओपी थिरी कारे करती हैं क्योंकि सेल के अंदर जब पानी का प्रवाह होगा तो वेक्योल भढ़ जाए फूल जाएगी और उसका ओपी गिर जाएगा और जब पानी बहार निकलेगा तो ओपी बढ़ जाएगा यह बात हमने पहले भी बात के लिए तो बैसिक तीन मार्ग होगा इसके सिंप्लास्ट एपोप्लास्ट और वेक्योलर हमें आज क्लास में देखना है कि थियूरी क्या है जो आमने पड़ी साथ ही वाटर पाथ में क्या है यदि इससे संबंदित कोई भी समस्या आप को आती हो तो आप कमेंट बॉक्स में डा सकते हैं और इससे पूरू वीडियो क को देखर आप इसों कनेक्ट भी कर सकते हैं तब तक लिए धन्यवाद थैंक्यू